भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री के सुपरस्टार pawan singh, जो कि पिछले कई दिनों से भाजपा के कई बड़े नेताओं से मुलाकात कर रहे हैं। pawan singh ने हाल ही में देश के सड़क परिवहन और राज्य मंत्री नितिन गडकरी व भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय महामंत्री एवं बिहार के प्रभारी विनोद तावड़े से भी मिले। पवन ने इन दोनों नेताओं से मिलने की तस्वीरें अपने आधिकारिक ट्विटर हैंडल पर भी साझा की थी। इन तस्वीरों को देख pawan singh के फैंस और मीडिया जगत के लोग अनुमान लगा रहे हैं कि अब वे राजनीति में कदम रखने वाले हैं। तो फैंस का ये अनुमान अब बिल्कुल ठीक निकला। pawan singh अब राजनीति में हाथ आजमाने वाले हैं। pawan singh ने हाल ही में दिए एक मीडिया इंटरव्यू में बताया कि वह अब राजनीति में सक्रिय होने वाले हैं। pawan singh ने इंटरव्यू देते हुए बताया कि वह बिहार के आरा से चुनाव लड़ने के लिए तैयार हैं। अगर उन्हें आरा से चुनाव लड़ने का मौका दिया जाता है तो वह जरूर ही चुनाव लड़ेंगे। पवन ने बताया कि देश की सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी भाजपा से चुनाव लड़ेंगे। अभिनेता pawan singh ने बताया कि वह भाजपा की विचारधारा से काफी दिनों से जुड़े हुए हैं। इसके अलावा वह इस पार्टी के कार्यकर्ता भी हैं। वह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भगवान मानते हैं। उनका मानना है कि देश के लिए भाजपा ही एक सही पार्टी है। देश का उद्धार सिर्फ भाजपा से ही हो सकता है। बता दें कि pawan singh साल 2024 में होने वाले लोकसभा के चुनाव में भाजपा की ओर से चुनाव लड़ना चाहते हैं। वे बिहार के आरा से भाजपा के लिए चुनाव लड़ेंगे। pawan singh ने चुनाव की तैयारियां अभी से शुरू कर दी हैं। वह अक्सर अपने सोशल मीडिया हैंडल पर भाजपा से जुड़ी पोस्ट साझा करते रहते हैं। इसके अलावा वह अब ग्राउंड पर भी जाकर लोगों की समस्याओं के निवारण पर बातचीत कर रहे हैं। For more videos subscribe Lehren.